आप किचन की दुनिया में बिगनर्स हों या एक्सपर्ट, आपको नए नए टिप्स और ट्रिक्स की तलाश हमेशा रहती है। तो आज मैं आपको एक ऐसी ट्रिक बताने वाली हूँ कि आप बोतल की मदद से कैसे ढेरों रोटियाँ आसानी से बना सकते हैं, कैसे आप अपनी चीज़ों को मैनेज करके रख सकते हैं। अस्सलाम वालेकुम एवरीवन, कैसे हैं आप सब? तो हमारे पास रबर बैंड है, इस तरह से बच्चों की छोटी छोटी सी रबर बैंड हमें संभालना मुश्किल हो जाता है, ये बिखर जाती है। तो इसके लिए आपने लेनी है एक सेफ्टी पिन और आपने जो सारे रबर बैंड हैं वो इसी में आपने परो देनी है, ठीक है। तो आपको जब ज़रूरत हो आप एक निकालें और यूज़ कर लें। इस तरह ये बिखरेंगे भी नहीं और आपको ढूंढने में टाइम भी ज़ाया करना नहीं पड़ेगा, आसानी के साथ आपको मिल जाएंगे। जब हमें ज़रूरत होती है तो हमारी ज़रूरत की चीज़ हमें टाइम में अपनी जगह पर नहीं मिलती तो हमें परेशानी होती है। इस परेशानी से बचने के लिए आपने करना क्या है कि इन सबको एक सेफ्टी पिन में परो दें और आपकी मुश्किल हो जाएगी आसान। तो चलिए नेक्स्ट टिप की तरफ। इस तरह के हम जो खाली पैकेट हैं साबुन वाले हम फेंक देते हैं, तो आज की वीडियो देखने के बाद आपने इनको फेंकना बिल्कुल भी नहीं है। ये आपके बहुत से काम आने वाले हैं। आपने ले लेना है कोई सा भी टेलकम पाउडर, वो आपने उसको थोड़ा सा इसके अंदर स्प्रिंकल कर देना है। तो ये जो हमारे पास खाली रैपर होते हैं ये हमारे बहुत ही काम के होते हैं। इनको हम ऐसे ही फजूल समझकर फेंक देते हैं, तो ये हमारे घर से बहुत ब-, बहुत सी बदबू को ख़त्म करने के काम आते हैं। आपने इस तरह से इसको रैप कर लेना है। आप इसको किसी टेप की मदद से सिक्योर कर दें और एक पिन की मदद से इसमें छोटे-छोटे से सुराख कर दें। आप फिर इसको अपने कपड़ों वाली अलमारी में रखें या अपने वाशरूम में लगा दें या अपने किचन में रखें। तो इससे क्या होगा कि आपके किचन से, आपके वाशरूम से, आपके अलमारी से बहुत ही प्यारी खुशबू आएगी। तो आपको जो बाज़ार से एयर फ्रेशनर परचेज़ करने की ज़रूरत पेश नहीं आएगी। तो उम्मीद है आपको मेरी ये छोटी सी टिप काफ़ी पसंद आई होगी और आपको इससे काफ़ी फ़ायदा भी होगा। तो इस तरह से आपकी बहुत सी परेशानियां हल हो जाएंगी। आज मैं आपको बेस लगाने का एक ऐसा तरीका बताऊंगी। आजकल गर्मी का मौसम है तो बेस लगाते ही हमारे फेस पे पसीना आना शुरू हो जाता है। तो हम बहुत सी चीज़ें ट्राई करते हैं कि हमारा जो मेकअप है वो ख़राब ना हो। तो आज मैं आपको बहुत ही आसान सी और सादा सी टिप बताऊंगी जिससे आपके बहुत से पैसों की बचत हो जाएगी। कॉस्मेटिक आजकल बहुत महंगी हो गई। अब देखिए मैंने इस पे बेस अप्लाई कर ली है अपने हाथ पर। आपने ले लेना है कोई भी पाउडर, उसको स्प्रिंकल करें और इस तरह ब्रश की मदद से उसको डस्ट कर दें, ठीक है। आपके फेस पर पसीना नहीं आएगा। ये मेरी आजमूदा टिप है, आप इसको ज़रूर ट्राई कीजिएगा और इंशाल्लाह आपको इससे फ़ायदा होगा और जो आपका मेकअप है वो लॉन्ग लास्टिंग रहेगा, आपकी बेस जल्दी ख़राब नहीं होगी, स्वेटिंग से आप महफूज रहेंगे। चलते हैं अब हम नेक्स्ट टिप की तरफ। आज मैं आपको एक बोतल का कमाल दिखाने वाली हूँ। बहुत सी बिगिनर्स लड़कियाँ जिनको रोटी बनाना नहीं आती, जिनको पेड़े बनाना बहुत मुश्किल लगता है, तो आज एक बोतल की मदद से मैं आपकी ये मुश्किल को आसान कर दूँगी। आपने ले लेनी इस तरह एक बोतल और उस तरह से आप इस तरह से आप इसको छुरी की मदद से कट कर लेना है, ठीक है। फिर हम इसके किनारों को बराबर कर लेंगे।
तो हाँ, इस तरह ताकि जो हमारा पेड़ा है वो बहुत ही अच्छे से बने। तो मैं आपको इससे बना के दिखाऊंगी। तो बहुत ही आसानी के साथ गोल पेड़ा बना सकते हैं, जिससे हमारी रोटी भी बहुत ज़बरदस्त बनेगी और हम ढेरों रोटियां एक साथ बना लेंगे। हमें गर्मी में किचन में घंटों खड़ा नहीं होना पड़ेगा। तो ये टिप मेरी स्पेशली बिगनर्स के लिए है, जिनको किचन में काम करना बहुत मुश्किल लगता है और इस गर्मी में तो बहुत ही मुश्किल काम है किचन में काम करना। तो इसकी मदद से आप बहुत आसानी के साथ ढेरों पेड़े बनाकर ढेरों रोटियां बना सकते हैं। आप बॉटल के इस वाले हिस्से को भी यूज़ कर सकते हैं, इससे भी आप आराम से अपने काम को आसान कर लेंगे। तो चलिए हम बिना टाइम ज़ाया किए चलते हैं टिप की तरफ कि कैसे हम आसानी के साथ इससे पेड़े बना लेंगे। पेड़े अब देखेंगे, मैंने आटा ले लिया है प्लेट में, अब मैं इसको बना के दिखाऊंगी। इसको हम सबसे पहले खुश्क आटे में इस तरह से डिप करेंगे, इसको खुश्क आटा लगा लेंगे। इसके बाद आपने जिस तरह से मैं बना रही हूँ, आपने वीडियो को ध्यान से देखना, बिल्कुल इसी तरह से आप इसको प्रेस करेंगे तो बहुत ही खूबसूरत सा गोल सा पेड़ा बनकर तैयार हो जाएगा। आप देखेंगे, देखें, आप इसको हाथ की मदद से सेट कर लें, आपको ज़रा भी मुश्किल पेश नहीं आई और इस तरह से आप बहुत जल्दी से अपना काम कर सकते हैं और ढेरों रोटियां आप एक साथ बना सकते हैं। आप एक दफ़ा रोटियां बना के रख लें, फिर जल्दी जल्दी आप बनाते जाएं और आपका बहुत सा टाइम जो है वो बच जाएगा। ये देखें आप, बहुत आसानी के साथ मैंने बहुत सारे जो पेड़े हैं वो बना लिए हैं। और इस तरह से आप इसको हाथ के बल से सेट करें और ये ज़बरदस्त से छोटे छोटे से बहुत ही खूबसूरत से जो पेड़े हमारे वो बनकर तैयार हो चुके हैं। तो ये देखिए जी, सारे पेड़े बन चुके हैं। अब मैं आपको बताऊंगी किस तरह से आप अपनी इस तरह ढेरों रोटियां बना सकते हैं। उम्मीद है आपको मेरी आज की ये छोटी सी वीडियो पसंद आई होगी और इन टिप्स के साथ आपको काफ़ी फ़ायदा होगा। कोई भी टिप अच्छी लगे तो वीडियो को लाइक ज़रूर कीजिएगा। चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा। तो ये देखिए जी, हम बहुत सारी रोटियां एक साथ बना लेंगे। इस तरह से आप बेलते जाएं और किसी भी बर्तन में, किसी ट्रे में आप रखते जाएं। आप इस तरह से हाफ रोटी बेल लें और रखते जाएं। इस तरह से आप जब चूल्हा ऑन कर लेंगे तो फिर क्या होगा, फिर बहुत जल्दी जल्दी आप बनाते जाएंगे, फिर आपको बहुत ज़्यादा टाइम नहीं लगेगा। ये काम आप फ़ैन ऑन करके भी कर सकते हैं, क्योंकि जब हम स्टोव ऑन कर लेते हैं तो फिर फ़ैन ऑन नहीं कर सकते। तो इस तरह से आप गर्मी से भी बच जाएंगे और जो बिगनर्स हैं जिनको किचन में जाने में बहुत ज़्यादा प्रॉब्लम होती है तो उनकी ये मुश्किल भी आसान हो जाएगी।
कल मिलेंगे एक नई वीडियो के साथ, तब तक के लिए अल्लाह हाफिज़। हंसते रहो ते वसदे रहो और मुझे दुआओं में याद रखिएगा।